हेलो दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है हमारे चैनल Papaya Coders में। सो दोस्तों, पिछले वीडियो लेक्चर में हम लोगों ने देखा था कि हम लोग वहाँ पे ironsource के एड्स का कैसे यूज़ करते हैं अपने एंड्रॉइड एप्लीकेशन में। अब हम लोग यहाँ पे बात करने वाले हैं bidding का कि हम लोग कैसे bidding का यूज़ करेंगे ironsource और Facebook audience network में। सो bidding पे बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी, बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे थे, टेलीग्राम ग्रुप में भी मैसेज कर रहे थे कि उनको bidding के वीडियो चाहिए ironsource के साथ। यहाँ पे मैंने पहले भी वीडियो अपलोड करके रखा, लेकिन वो वीडियो Admob के लिए, अगर आप लोग Admob और Facebook का audience network का यूज़ करना चाहते हैं तो आप लोग वो वाला वीडियो देख सकते हैं। इस वीडियो लेक्चर में हम लोग देखेंगे कि ironsource और Facebook audience network के साथ हम लोग bidding का कैसे यूज़ करेंगे। और दोस्तों, हो सकता है इन फ्यूचर हम लोग ट्राई करें अदर ad network का, जैसे कि हम लोग के ऐपलॉबिन के एड्स हो गए, मॉपअप के एड्स हो गए, तो हम लोग ट्राई करेंगे इन सभी ad network को भी एक्सप्लोर करने का। अगर टाइम मिलता है तो इस पर भी आप लोग को वीडियो ज़रूर मिल जाएगा। आप इन सभी ad network का भी यूज़ कर सकते हैं ऐड को शो कराने के लिए। बाकी मैं ट्राई करूंगा एक वीडियो इस टॉपिक पे बनाने के लिए कि कौन सा ad network आप लोग को बेस्ट रहेगा लगाने के लिए, तो मैं ट्राई करूंगा जल्द से जल्द इस पर भी एक वीडियो बनाने का, क्योंकि ये भी बहुत बढ़िया टॉपिक होगा। सो दोस्तों, बिना टाइम को वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं अपने इस वीडियो को और मूव करते हैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन पे और देखते हैं कि हम लोग bidding का कैसे सेटअप करेंगे पूरा।
I'm finally facing it all, fearless.
सो दोस्तों, यहाँ पे हम लोग ब्राउजर में आते हैं और ओपन करते हैं यहाँ पे अपना ironsource अकाउंट। तो यहाँ पे आप लोग को मेरा ironsource का अकाउंट दिख रहा होगा, ये डैशबोर्ड है और ये मेरा एक फ्रेश न्यू अकाउंट है। तो यहाँ पे आप लोग को दिखेगा कि पहली बार जब आप लोग ये सारी चीज़ें करेंगे तो कैसा दिखेगा, पूरा एकदम आप लोग को वही लुक यहाँ पे मिलेगा। हम लोग यहाँ पे आएंगे एड यूनिट एंड प्लेसमेंट में। तो यहाँ पे आप लोग को एक एप्लीकेशन दिख रहा होगा सैम्पल करके, जिसको अभी मैंने क्रिएट किया थोड़ी देर पहले। अब हम लोग आते हैं यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा एस डी के नेटवर्क में, तो हम लोग को यहाँ पे एस डी के नेटवर्क्स में आना है और यहाँ पे आपको काफ़ी सारे एस डी के नेटवर्क दिख जाएंगे। तो आप लोग को जो भी सेलेक्ट करना होगा आप लोग यहाँ पे कर सकते हैं। यहाँ पे अभी हम लोग Facebook का यूज़ करने वाले हैं, तो हम लोग यहाँ पे Facebook को सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे हम लोग एक्टिवेट पे क्लिक करेंगे और ये एक्टिव हो जाएगा और हम लोग यहाँ पे इसको सेव कर देंगे। अब आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ये Facebook हम लोग को यहाँ पे दिख रहा है। अगर आप लोग इसको मैनेज करना चाहते हैं तो आप लोग यहाँ पे मैनेज नेटवर्क पे क्लिक करेंगे, आपको अदर ऑप्शन फिर से मिल जाएंगे। तो अभी हम लोग इस चीज़ को दूसरे अकाउंट में यूज़ करेंगे, क्योंकि हम लोग का एप्लीकेशन जो लाइव है हम लोग उस एप्लीकेशन में ट्राई करेंगे इसको लाइव एप्लीकेशन में। तो मैं इस अकाउंट को यहाँ से क्लोज़ करता हूँ और ये मेरा अकाउंट है जिसमें हम लोग इसको यूज़ करने वाले हैं। ये एक एप्लीकेशन है डेटा स्ट्रक्चर यूजिंग सी। तो अगर आप लोग यहाँ पे कोई अदर नेटवर्क यूज़ करना चाहते हैं, मैनेज नेटवर्क पे क्लिक करके आप लोग यहाँ पे मैनेज कर सकते हैं। इस डेटा स्ट्रक्चर वाले एप्लीकेशन में हम लोग integrate करने वाले हैं। बहुत ही सिंपल प्रोसेस, जैसे हम लोगों ने Admob के साथ किया था वैसे ही सिंपली हम लोग को इसके साथ भी करना है। बस कुछ डिपेंडेंसी का सेटअप करना रहता है जहाँ पे हम लोग को ज़्यादा ध्यान रखना होता है। अब हम लोग यहाँ पे मीडिएशन प्लेटफॉर्म सेलेक्ट करेंगे तो ये हम लोग का ironsource है और हम लोग को एप्लीकेशन सेलेक्ट करना है तो ये मेरा application data structure using C है। अब आप लोग को यहाँ पे दिख जाएगा उसके सारे प्लेसमेंट नेम और उसकी सारी आईडीज़ यहाँ पे आप लोग को दिख जाएंगी। और यहाँ पे हम लोग को सिस्टम यूजर एक्सेस टोकन को जनरेट करने का ऑप्शन होगा, तो हम लोग यहाँ पे generate API token पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम लोग को सेलेक्ट एपीआई का ऑप्शन आएगा, तो हम लोग इस एपीआई को सेलेक्ट कर लेंगे, रीड audience network insight, और यहाँ पे जनरेट टोकन पे क्लिक करेंगे।
इस तरह से हम लोग का यहाँ पे टोकन जनरेट हो जाएगा। टोकन को हम लोग यहाँ से कॉपी करेंगे और यहाँ पे अपने अकाउंट में आएंगे। यहाँ पे मैंने इसको पहले से ही ऐड करके रखा है। सो अगर आप लोग चाहते हैं तो हम लोग इसको ओवरराइट कर लेंगे। ये नया वाला जनरेट एक्सेस टोकन हो गया। और इसके बाद हम लोग को यहाँ पे ऐप आईडी चाहिए होता है, तो हम लोग ऐप आईडी को भी यहाँ पे ऐड कर देंगे। इसके बाद आप लोग को यहाँ पे तीन सेक्शन दिख जाएगा, रिवार्डेड, इंटरस्टिशियल और बैनर। हम लोग को यहाँ पे इंटरस्टिशियल में इंटरस्टिशियल की आईडी को ऐड कर देना है। तो ये हम लोग की इंटरस्टिशियल आईडी हो गई। और इसी तरह हम लोग को यहाँ पे बैनर में बैनर की आईडी को रख देना है। तो यहाँ से आप लोग बैनर की आईडी को कॉपी करके आप लोग यहाँ पे पेस्ट कर दीजिएगा। इसके बाद आप लोग को यहाँ पे सिंपली सेव कर देना है। जब आप लोग पहली बार भी करेंगे तब भी इसी तरह का कुछ ऑप्शन आएगा। जैसे ये एक नया एप्लीकेशन है यूट्यूब ऐप, तो जिसको हम लोगों ने पिछले वीडियो में बनाया था। तो आप लोग यहाँ पे सेटअप पे क्लिक करेंगे, सेम चीज़ आपको यहाँ पे सेम इंटरफेस दिखेगा। आप लोग को ऐप आईडी डालनी है, एक्सेस टोकन डालना है, इंटरस्टिशियल बैनर, तो यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा नहीं करना है। तो ये हम लोग का एप्लीकेशन होगा। इसके बाद आपको यहाँ पे एक एपीआई वेरीफाइड का साइन आ जाएगा। अगर आप लोग का यहाँ पे, अगर आप लोग यहाँ पे सही से bidding का सेटअप करेंगे तो यहाँ पे एपीआई वेरीफाइड लिख के आएगा, तभी ये वर्क करेगा। तो यहाँ पे ये एपीआई वेरीफाइड अभी दिखा रहा है। अब हम लोग आते हैं अपने प्रोजेक्ट में। तो ये हम लोग का प्रोजेक्ट है जिसको हम लोगों ने पिछले वीडियो में बनाया था, जिसमें हम लोग के ironsource के टेस्टेड शो हो रहे थे। अब इसी में हम लोग bidding का integrate करेंगे कि ironsource की जगह पे हम लोग का यहाँ पे facebook का ऐड भी शो हो। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं अभी ironsource का ironsource का ऐड लगे हैं इसमें। ये हम लोग का फ्रेम लेआउट है जिसमें हम लोग के बैनर ऐड लोड होते हैं। और ये कोड था ironsource के बैनर ऐड को और इंटरस्टिशियल ऐड को शो कराने का, जो हम लोगों ने पिछले वीडियो में लिखा था, सेम अभी वही है, कोई चेंजेस नहीं हुए हैं। अब हम लोग यहाँ पे ironsource dot init में इस एप्लीकेशन इसको चेंज कर देंगे, क्योंकि हम लोग को नई ऐप आईडी यहाँ पे डालनी पड़ेगी। तो नई ऐप आईडी हम लोग की यह है ऐप की, इसको हम लोग यहाँ से कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पे मैंने पेस्ट कर दिया इसको। तो ये इसी का ऐप की है, डेटा स्ट्रक्चर वाले का। पिछली बार हम लोगों ने यूट्यूब ऐप का यूज़ किया था। आप लोग इसको एकदम कंफर्म कर लीजिएगा कि आपकी ऐप की यहाँ पे कोई दूसरी नहीं होनी चाहिए, उसी एप्लीकेशन की होनी चाहिए। अब हम लोग आते हैं यहाँ पे डॉक्यूमेंटेशन में। तो यहाँ पे मेरे पास तीन डॉक्यूमेंटेशन है। हम लोग सबसे पहले वाले में आते हैं मेडिएशन नेटवर्क फॉर एंड्रॉयड। तो यहाँ पे हम लोग को अडाप्टर अपना डाउनलोड करना पड़ेगा, जिस अडाप्टर का हम लोग यूज़ करेंगे facebook के लिए। तो यहाँ पे आप लोग को बहुत सारे ऑप्शन दिखेंगे। यहाँ पे ये डिपेंडेंसीज है जो हम लोग ironsource के लिए यूज़ करते हैं। तो ये डिपेंडेंसी हम लोगों ने पहले से ही ऐड करके रखी है अपने एप्लीकेशन में। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये हम लोग का मेडिएशन एस डी के ironsource का, और इसको हम लोगों ने यहाँ पे ग्रेडल डॉट सेटिंग में ऐड करके रखा है, ग्रेडल सेटिंग डॉट ग्रेडल में। अब इसके नीचे यहाँ पे manual download for mediation adapter, तो यहाँ पे अडाप्टर को हम लोग मैनुअल डाउनलोड करेंगे। यहाँ पे हम लोग सर्च करेंगे facebook के लिए, तो ये facebook का है और यहाँ पे हम लोग अडाप्टर पे क्लिक करेंगे। सो यहाँ पे जो हम लोग का अडाप्टर है वो डाउनलोड हो चुका है। सो इन फोल्डर करते हैं इसको।
और ये हम लोग का अडाप्टर है। इसके पहले भी मैंने इसी को सेम चीज़ को डाउनलोड करके यहाँ पे रखा, तो ये दो बार हो गया यहाँ पे, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है यहाँ पे। इसका लिंक मैं आप लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, सो आप लोग वहाँ से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। अब हम लोग आते हैं यहाँ पे सेकंड डॉक्यूमेंटेशन में। तो इस डॉक्यूमेंटेशन में आपको यहाँ पे पूरा गाइड है कि आप लोग कैसे इसका यूज़ करेंगे। सो सबसे पहले वही है कि कैसे आप लोग क्रिएट करते हैं सारी चीज़ें जो हम लोग नॉर्मली करते हैं audience network पे अपना सारा एप्लीकेशन एप्लीकेशन क्रिएट करना, तो ये सारी चीज़ें आप लोग को पता होगी, आप लोग पहले कर चुके होंगे। यहाँ पे जो अभी हम लोगों ने नेटवर्क का सेटअप किया था वो सारी चीज़ें दिखा रहा है। अगर आप लोग डॉक्यूमेंटेशन फॉलो करते हैं तो सब कुछ आप लोग अच्छे से कर सकते हैं। इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा इस डॉक्यूमेंटेशन का, तो आप लोग उसको भी देख सकते हैं। अब ये स्टेप ऐड है कि हम लोग Facebook Adapter को कैसे ऐड करेंगे अपने बुल डॉट ग्रेडल में। तो यहाँ पे एक माबेन है, इसको भी हम लोग को ऐड करना होगा, तो यहाँ से इसको कॉपी कर लेते हैं। शायद ये वाला ऐड करके हम लोगों ने रखा है, हाँ ये सेम चीज़ हम लोगों ने ऐड करके रखा है, सो इसको ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पे हम लोग को दो चीज़ ऐड करना है, एक ये अडाप्टर डिपेंडेंसी हो गई और ये Facebook audience network की डिपेंडेंसी हो गई। तो यहाँ पे Facebook audience network की डिपेंडेंसी को कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पे बुल डॉट ग्रेडल में आएंगे, यहाँ पे इसको पेस्ट कर देंगे। ये Facebook audience network की डिपेंडेंसी हो गई। सो, अब हम लोग यहाँ पे देखेंगे कि कैसे हम लोग अपने aar file को android studio के 4.2 वर्जन में कैसे ऐड करेंगे। बहुत सारे लोगों को इसमें प्रॉब्लम आती है कि aar file को कैसे ऐड किया जाए, तो इस वीडियो में आप लोग को ये चीज़ भी क्लियर हो जाएगी। हम लोग यहाँ पे लेटेस्ट वाले aar को कॉपी करेंगे और यहाँ पे आएंगे, यहाँ पे आप लोग को ये एंड्रॉयड स्ट्रक्चर दिख रहा होगा, तो हम लोग एंड्रॉयड पे क्लिक करेंगे और यहाँ इसको चेंज कर देंगे प्रोजेक्ट लेवल पे। अब आप लोग को यहाँ पे ऐप के अंदर आना है, ऐप के अंदर आपको एक फोल्डर दिख रहा होगा लिब, तो ये अभी इम्पटी होगा डिफ़ॉल्ट। अगर आप लोगों ने कुछ पहले से नहीं ऐड किया होगा तो ये इम्पटी होगा। इस लिब के अंदर आके हमको इसको पेस्ट कर देना है और यहाँ पे जो भी आप लोग नेम रखेंगे उसको याद रखिएगा या कॉपी करके रखिएगा, ओके कर देंगे। अब हम लोग को यहाँ पे ओपन करना है फाइल, फाइल पे आना है और यहाँ पे प्रोजेक्ट स्ट्रक्चर या फिर control alt plus shift plus S आप लोग प्रेस कर सकते हैं। प्रोजेक्ट स्ट्रक्चर में आते हैं और यहाँ पे आप लोग को ऑल मॉड्यूल्स दिख रहा होगा, यहाँ पे सारी चीज़ें हैं। तो यहाँ पे हम लोग प्लस वाले आइकन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे library dependency jar A R dependency, तो हम लोग जार ए आर डिपेंडेंसी पे कॉपी क्लिक करेंगे यहाँ पे। और यहाँ पे हम लोग को अपना पाथ देना है, तो पाथ है हम लोग का यहाँ पे लिब, लिब फोल्डर के अंदर यहाँ पे एल आई बी एस है। लिब फोल्डर के अंदर हम लोग का Facebook adapter 4.3.30.ar file है। अगर आप लोग यहाँ पे लिखेंगे तो हो सकता है कोई गलती भी हो जाए, तो हम लोग इसको कॉपी पेस्ट ही कर देंगे। अब यहाँ पे मैं ओके पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे आप लोग को लास्ट में ये दिख जाएगा, इसको यहाँ से भी ओके कर देते हैं। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं एक फाइल यहाँ पे इंप्लीमेंट हो गई, implement file lib Facebook adapter, जो कि पहले नहीं था अभी हुआ है। और यहाँ पे हम लोग का ग्रेडल सिंक फिनिश हो चुका है। तो यहाँ पे जो हम लोग की अडाप्टर डिपेंडेंसी थी वो परफेक्टली ऐड हो चुकी है। अब हम लोग इसको यहाँ से क्लोज करते हैं, सेटिंग डॉट ग्रेडल को भी क्लोज कर देते हैं। अब आते हैं हम लोग डॉक्यूमेंटेशन में, आगे देखते हैं कि क्या है।
अगर आप लोग यहाँ पे प्रोगार्ड रूल का यूज़ करते होंगे तो आप लोग को इन चीज़ों को मेंशन करना पड़ेगा प्रोगार्ड रूल में। प्रोगार्ड रूल के बारे में मैं सोच रहा हूँ वीडियो बनाने का, सो हो सकता है इन फ्यूचर आपको ये वीडियो भी मिल जाए। फिर यहाँ पे मैनिफेस्ट में कुछ अपडेशन करने हैं, जैसे ये परमिशन ऐड करना है, तो इसको हम लोगों ने पिछले वीडियो में ही ऐड करके रखा था। जैसे आप लोग यहाँ पे मैनिफेस्ट में आएंगे तो आपको यहाँ पे दिख जाएगा, इस चीज़ को हम लोगों ने ऐड करके रखा था। अब यहाँ पे कोई एक एक्टिविटी को भी ऐड करना है, तो इस एक्टिविटी को हम लोग यहाँ से कॉपी करेंगे और यहाँ पे आएंगे, यहाँ पे हम लोग को इसको रखना है एप्लीकेशन के अंदर, यहाँ पे हम लोग इसको पुट कर देंगे। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कोई एरर नहीं आ रहा है, यानी कि हम लोग के अडाप्टर सही से ऐड हो चुका है। अब हम लोग यहाँ पे और नीचे आते हैं तो यहाँ पे नेटवर्क सिक्योरिटी कॉन्फ़िग फाइल को भी ऐड करना है, जैसा कि हम लोग Admob में भी किए थे, तो यहाँ पे भी इसको ऐड करना है। हम लोग यहाँ पे रेस पे आएंगे, रेस पे हम लोग यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे, न्यू, न्यू पे आने के बाद एंड्रॉयड रिसोर्स फाइल, और यहाँ पे हम लोग को फाइल नेम देना है, तो नेटवर्क सिक्योरिटी कॉन्फ़िग में दे देता हूँ, आप लोग कोई भी नेम दे सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे एक्सएमएल को सेलेक्ट कर लेना है और ओके कर देंगे हम लोग। अब यहाँ से हम लोग कोड को कॉपी करके पेस्ट कर देंगे, तो जो भी यहाँ पे कोड लिखा है इसको यहाँ से पूरा कॉपी करेंगे और यहाँ पे लाके पेस्ट कर देंगे। इसको यहाँ से क्लोज करते हैं और यहाँ पे आते हैं, यहाँ से हम लोग ये वाली लाइन कॉपी कर लेंगे, जिसको कि हम लोग को यहाँ पे एप्लीकेशन के अंदर एज एट्रीब्यूट ऐड करना है, तो मैनिफेस्ट में आते हैं और यहाँ पे लाके इसको पेस्ट कर देंगे। अब इसके नीचे आते हैं तो यहाँ पे एक चीज़ हम लोग को और करना रहता है, iron source dot set meta data करना रहता है, तो इसको यहाँ से कॉपी करेंगे और यहाँ पे मेन एक्टिविटी में आएंगे, जहाँ पे हम लोगों ने इनिट किया, इसी के नीचे भी इसको पेस्ट कर देंगे, iron source dot set meta data Facebook dot is cache flag, और यहाँ पे इमेज हम लोग पास कर देंगे। अब इसके बाद मुझको नहीं लगता यहाँ पे कुछ करना है, ये हम लोग का डन हो चुका है। तो हम लोग यहाँ पे अपने एप्लीकेशन को रन करके एक बार टेस्ट कर लेते हैं कि ये हम लोग का परफेक्टली वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है, फेसबुक के ऐड दिख रहे हैं या नहीं दिख रहे हैं। तो यहाँ पे मैं इसको अपने रियल डिवाइस में टेस्ट कर रहा हूँ, आप लोग भी अपने रियल डिवाइस में ही टेस्ट करिएगा तो ज़्यादा बेटर रहेगा। अब हम लोग इसको यहाँ पे रन कर देते हैं। सो दोस्तों यहाँ पे हम लोग का एप्लीकेशन रन हो चुका है और हम लोग यहाँ पे वेट करते हैं ऐड के आने का। सो दोस्तों आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं हम लोग का ऐड यहाँ पे लोड हो गया। हम लोग यहाँ पे कॉन्टैक्ट अस पे क्लिक करते हैं और यहाँ से बैक आते हैं। अब हम लोग यहाँ पे शो ऐड पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे हम लोग का इंटरस्टिशियल ऐड भी शो हो रहा है। अगर हम लोग को यहाँ पे पता करना है कि कौन से प्लेटफॉर्म का है, तो हम लोग यहाँ पे इन्फो वाले बटन पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे हम लोग क्लिक करेंगे why am I seeing this, तो आप लोग के यहाँ पे ऊपर दिख जाएगा फेसबुक की पॉलिसी यहाँ पे दिखाई देने लगेगी, यानी कि ये फेसबुक का ऐड यहाँ पे शो हो रहे हैं। सो इस तरह से आप लोग कंफर्म भी कर सकते हैं कि ये किसका ऐड यहाँ पे शो कर रहा है, ironsource का या फेसबुक का है। वैसे ironsource का यहाँ पे टेस्ट आईडी शो कर रहेगा क्योंकि हम लोगों ने अपना टेस्ट डिवाइस वहाँ पे ऐड करके रखा है।
सो इस तरह से हम लोग का यहाँ पे फेसबुक का ऐड परफेक्टली शो कर रहे हैं दोस्तों। यहाँ पे हम लोग का ऐड भी पूरी तरीके से अच्छे से शो हो रहा है। सो अगर आपको यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइए, और अगर आपको ज़्यादा कुछ इशू आ रहा है तो आप लोग एक बार वीडियो को दोबारा देख लीजिए, जिससे कि आपकी आधा से ज़्यादा कोई ऐसे ही सॉल्व हो जाएगी जब आप लोग वीडियो को दोबारा देखेंगे। बाकी अगर कोई अदर प्रॉब्लम आती है तो आप लोग टेलीग्राम ग्रुप में, इंस्टाग्राम पे या फिर यूट्यूब के कमेंट सेक्शन में भी बता सकते हैं। दोस्तों आप लोग भी ऐसे सपोर्ट करते रहिए, वीडियोस को लाइक करते रहिए, कमेंट करते रहिए और चैनल को भी सब्सक्राइब करिए, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए। इससे हम लोग को मोटिवेशन मिलता है, जिससे कि हम लोग और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस बना पाते हैं। सो दोस्तों आप लोग अपना सपोर्ट जारी रखिए, बाकी हम लोग ट्राई करते रहेंगे बढ़िया से बढ़िया वीडियोस आप लोग को प्रोवाइड करने का। सो दोस्तों मिलते हैं जल्दी किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video and happy coding.